Assalamualaikum viewers, my name is Rizwan Cheema and welcome back with another video of Capital Smart City. This video is about Overseas Prime Block and Overseas Prime Block के हवाले से ये video basically most updated video यानी this was recorded on 21st of October 2020। और इस वीडियो के शुरू में इनिशियली मैं आपको तकरीबन वन मिनट में टाइम लैप्स दिखाऊंगा जो ओवरसीज़ प्राइम में डिफरेंट साइट्स पे काम हो रहा है, जिसमें अभी इस वक्त जो आप टाइम लैप्स स्क्रीन पे देख रहे हैं ये overseas one sorry overseas prime जो गेट नंबर टू के साथ लेफ़्ट साइड पे एरिया है उसके साथ काम हो रहा है। और इसमें जो इनिशियली जो कटिंग फिलिंग वाला काम होता है, जो बेसिक अर्थ वर्क होता है, उस पर काम हो रहा है। और बाकी इसके अलावा जो ओवरसीज़ प्राइम गेट नंबर वन उस गेट के साथ जो अभी इनिशियली आप स्क्रीन पे जो फुटेज देख रहे हैं ये बेसिकली यहाँ पे प्रीवियसली दूसरा पुराना गेट था एक ओल्ड सोसाइटी का जिसका नाम था नेशनल गार्डन, और उस सोसाइटी के गेट को अब यहाँ से ख़त्म कर दिया गया है, उसको बिल्कुल रिमूव कर दिया गया है। अब यहाँ पे न्यू एलिवेशन, जो एलिवेशन आप स्क्रीन पे इस वक्त देख भी सकते हैं, इस एलिवेशन के साथ यहाँ पे अभी इस जगह पे 300 फीट का वाइड मेन बुलेवर्ड बनाया जाएगा, मेन ब्रॉडवे, और इसमें 180 फीट का रोड होगा मेन रोड, और बाकी साइड पे लीनियर पार्क्स होंगे। और इस वक्त जो स्क्रीन पे आप फुटेज देख रहे हैं ये फुटेज है बेसिकली ओवरसीज़ प्राइम की। मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड की थी ऑलमोस्ट थ्री वीक्स अगो, आप चेक भी कर सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ओवरसीज़ प्राइम का। उसमें मैंने ये फुटेज शामिल की थी और ये वाला पार्ट में दिखाया था कि यहाँ पे बेसिकली ये मेन एंट्रेंस रोड होगा जो Executive Block को और ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक को कनेक्ट करेगा। बेसिकली ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक का इनिशियल सेपरेट गेट है और ये वाला जो गेट है इस वक्त जो स्क्रीन पे देख रहे हैं इनफैक्ट अभी ये ज़मीन पे एग्जिस्ट नहीं करता, यानी ये बिल्कुल डिमोलिश कर दिया गया है, इसको ब्लास्टिंग से उड़ा दिया गया है। और इस एरिया में अभी for the time being initially जो लेवलिंग वाला काम है उस पर काम हो रहा है, और आने वाले दिनों में जब इस पे मेन रोड पे डेफिनेटली काम होगा, मेन गेट पे काम स्टार्ट होगा, तो मैं डेफिनेटली उसकी वीडियोस भी आपके सामने शेयर कर दूंगा। अभी आप जो नोट करने वाली बात है वो ये है कि इस कमिंग सिक्सटी सेकेंड में आप जो क्लिप्स देखेंगे साइट की वीडियोस के, ये वाले क्लिप्स अब आप आगे कंपेयर करिएगा नेक्स्ट फाइव मिनट्स की वीडियो से, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ओवरसीज़ प्राइम में इस वक्त for the time being development कहाँ पे स्टैंड करती है। ये वाला जो एरिया स्पेशली जो ग्रीनरी वाला पैच आपको नज़र आ रहा है, अब इस पूरे एरिया की ब्राउनिंग हो गई है, यानी कि इसकी जो इनिशियली जो कटिंग फिलिंग होती है उस पर काम स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे आपको अभी ग्रीन पैच कुछ भी नज़र नहीं आता, ये सारा पैच जो है अभी टोटली टोटली जो है इसमें मतलब उसको कह लें कि आप कटिंग फिलिंग के बाद जो बेसिकली ब्राउन कर दिया जाता है उसको, यानी कि इनिशियली जो काम बेसिक अर्थ वर्क होता है उसको उस पर काम का आगाज़ कर दिया गया है। दूसरी अच्छी बात जो ओवरसीज़ प्राइम के हवाले से है वो ये है कि ओवरसीज़ प्राइम का पोजेशन 1.5 ईयर में हैंड ओवर कर दिया जाएगा, टू इयर्स बिफोर डेडलाइन। यानी कि अगर लेट से आपने प्लॉट बुक किया अक्टूबर 2020 में, तो आपकी जो 3.5 ईयर का इंस्टॉलमेंट प्लान है उस 3.5 ईयर के इंस्टॉलमेंट प्लान में से आप टू इयर्स डिडक्ट कर दें तो आपको लेस देन हाफ, यानी कि आपने ऑलमोस्ट अपनी 45% इंस्टॉलमेंट्स क्लियर की होंगी तो ओवरसीज़ ब्लॉक का पोजेशन, ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक का पोजेशन अनाउंस कर दिया जाएगा। उसके बाद जिन जिन इंडिविजुअल्स ने ओवरसीज़ प्राइम में प्लॉट लिया होगा वो इस पे कंस्ट्रक्शन करके अपने प्लॉट्स का पोजेशन लेके उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। पोजेशन की अगर बात करें तो ओवरसीज़ प्राइम के अलावा ओवरसीज़ वन में दिसंबर ऑनवर्ड्स मुख्तलिफ ब्लॉक्स का पोजेशन हैंड ओवर करना शुरू कर देगी सोसाइटी। तो जिसमें सबसे पहला ब्लॉक जो है वह ओवरसीज़ ब्लॉक ए और ओवरसीज़ ब्लॉक ए के बाद फिर आगे sequence wise block B, block C, block D, block E, April तक जो चारों ब्लॉक्स हैं, पांचों ब्लॉक्स, इनका पोजीशन हैंड ओवर हो जाएगा और उसके बाद क्वार्टरली डिफरेंट ब्लॉक्स का पोजीशन हैंड ओवर होता रहेगा। इस वक्त जो फुटेज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर यानी आज की डेट की अपडेटेड फुटेज। और ये जो फुटेज है बेसिकली आपको काफ़ी हद तक क्लियर आइडिया हो जाएगा कि अभी जो आपने प्रीवियसली पचास सेकंड पहले जो वीडियो देखी है उसमें कैसे आपको आइडिया मिल जाएगा साइट में तब क्या काम हुआ था, अभी इस वक्त जो साइट है वो उस पर कितना काम हो रहा है। जो मैंने भी आपको एक्सप्लेन किया कि इसका टू इयर्स पहले पोजीशन हैंड ओवर कर दिया जाएगा, तो उसकी जो बड़ी रीज़न है सबसे वो ये है कि ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक जो है इसकी location, overseas prime block basically locate करता है डिस्ट्रिक्ट वन को जो कनेक्टिंग रोड है जिसे गेट नंबर टू कहते हैं, जो भी इंडिविजुअल अभी स्मार्ट सिटी में विजिट करते हैं वो बेसिकली गेट नंबर टू से ही एंटर होकर डायरेक्टली ओवरसीज़ प्राइम ओवरसीज़ वन में जाते हैं। तो गेट नंबर टू और गेट नंबर वन जो भी आप स्क्रीन पे गेट देख रहे हैं, गेट नंबर वन की प्रीमिसेस है, यहाँ पे मेन गेट बनेगा। और इस चक्री रोड पे मेन जो आपको कुछ लेवलिंग वाला काम नजर आ रहा है जो मैंने मार्क भी कर दिया है, ये वाला एरिया यहाँ पे बड़े कमर्शियल यानी मेगा कमर्शियल्स होंगे। अभी ऑफिशियली सोसाइटी ने वो लॉन्च नहीं किए और मे भी आने वाले दिनों में भी लॉन्च करें, लेकिन for the time being society ने उसके बारे में कोई अपडेट नहीं दी किसी भी स्टेट एजेंट को। तो अभी आने वाले दिनों जब उसके अपडेट्स आएंगे तो डेफिनेटली मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। ये ओवरसीज़ प्राइम के साथ आगे जो चक्री इंटरचेंज की तरफ रास्ता जाता है ये उस रास्ते के साथ फुटेज है। और ये जो अभी आप स्क्रीन पे फुटेज देख रहे हैं ये बेसिकली तमाम की तमाम फुटेज उन कमर्शियल प्लॉट्स की है जो ओवरसीज़ प्राइम के प्राइम में ओवरसीज़ कमर्शियल मेन नेबरहुड बनेगा। वो कमर्शियल प्लॉट्स यहाँ पे चक्री रोड के साथ साथ वाक़ होंगे, जो चक्री रोड फेसिंग होंगे और मेन गेट के साथ लेफ्ट साइड पे और राइट साइड पे सिर्फ ये कमर्शियल प्लॉट्स होंगे। दूसरे commercial plots main entrance road से एंटर होने के बाद शुरू में तो लीनियर पार्क्स होंगे और उसके बाद आगे जाके मेन रोड की लेफ़्ट साइड पे कुछ कमर्शियल प्लॉट्स होंगे जिनकी सोसाइटी बाद में जब उनके अनाउंस करेगी उसकी ज़ाहिर सी बात है सेलिंग, तो मैं आपको उसके बारे में अपडेट कर दूंगा। फॉर द टाइम बीइंग उसके बारे में कोई अपडेट नहीं है। अब बहुत सारे लोग ये सवाल करेंगे कि ओवरसीज़ टू और executive two plus executive one plus वहाँ पर काम क्यों नहीं हो रहा और ये बाद में अभी जुमा जुमा एक हफ़्ता पहले लॉन्च होने वाला या दो हफ्ते पहले लॉन्च होने वाला ब्लॉग, इस पर इतनी ज़्यादा तेज़ी क्यों दिखाई जा रही है।
तो उसकी बहुत सिंपल सी रीज़न है। जो एग्जीक्यूटिव टू है या ओवरसीज़ टू डिस्ट्रिक्ट है वो सोसाइटी के अंदर इटसेल्फ एक सोसाइटी का स्टेटस रखते हैं। आप छोटी एग्जांपल इस तरह ले लें कि ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट वन है, एक डिस्ट्रिक्ट, उसके अंदर तेरह ब्लॉक्स हैं। हर प्लॉट, हर हर सेक्टर के अंदर, यानी हर ब्लॉक हर सेक्टर के अंदर, जैसे ए सेक्टर है उसमें जो प्लॉट्स हैं तकरीबन पाँच छः सौ, बी सेक्टर तीन चार सौ, सी सेक्टर आठ नौ सौ, डी ई, इस तरह मैं काउंट करना शुरू हूँ तो बहुत ज़्यादा प्लॉट्स बनते हैं। यानी कि सोसाइटी के अंदर एक सेपरेट डिस्ट्रिक्ट है जिसके अंदर आगे सब सेक्टर तेरह हैं, थर्टीन। और हम बात करें ओवरसीज़ टू की तो वो उसकी अभी तक बैलेटिंग यानी उसके मैप नहीं आए, जब लॉन्च होंगे तो मैं उसके बारे में आपको गाइड कर दूंगा। Executive Block की बात करें तो Executive Block वन का और टू का स्टेटस इस तरह से है कि एग्जीक्यूटिव वन में भी तकरीबन I think ग्यारह सेक्टर्स हैं और आगे जो टू आएगा तो उसमें भी तकरीबन इतने सेक्टर्स होंगे, तो वो एक पूरी सोसाइटी का स्टेटस रखते हैं। ये एक छोटा सा ब्लॉक है, इसमें टोटल प्लॉट बनते हैं ट्वेंटी टू हंड्रेड, मिनिमम प्लॉट है सेवन मरला का, जिसकी हाईएस्ट मतलब इसमें अगर कैटेगरी प्लॉट की बात की जाए तो बनता है टू कनाल का प्लॉट। फोर कनाल के प्लॉट्स भी हैं लेकिन वो सेल में प्रेजेंट नहीं किए गए। तो जो सेवन मरला से लेके टू कनाल के प्लॉट्स सेल किए गए हैं उनमें से ऑलमोस्ट सिक्सटी सेवेंटी परसेंट सेल हो चुके हैं। उसकी रीज़न ये है कि जो ये ब्लॉक है Overseas Prime Block, ये एडजेसेंट है गोल्फ कोर्स के साथ, यानी जो पीटर हैराडाइन जिस गोल्फ कोर्स को डिज़ाइन कर रहा है उस गोल्फ कोर्स के साथ एडजेसेंट है। अब गोल्फ कोर्स के अंदर जब कैपिटल हिल villas बनेंगे तो कैपिटल हिल विला की कॉस्ट जो होगी वो मेरे ख्याल है पाकिस्तानियों के लिए वेरेबल नहीं होगी, क्योंकि वो कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा होगी। Let's say कि हाफ कनाल विला की प्राइस आ जाती है ढाई करोड़, आप ढाई करोड़ का अफोर्ड नहीं करते घर, तो डेफिनेटली आपके पास एक ऑप्शन है, आपके पास सोसाइटी आपको ज़ाहिर सी बात है कि ऑप्शन प्रोवाइड करती है। आप वही प्लॉट वहाँ पे forty two lakh fifty thousand का, फोर्टी मतलब बयालीस लाख पैंतालीस हज़ार का प्लॉट लेके आप खुद उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो खुद आप लेट से के बाद में Development Charges पे करते हैं, कंस्ट्रक्शन भी करते हैं, तो आपके पास एक वाइबिलिटी ऑप्शन रहता है कि गोल्फ कोर्स की सराउंडिंग में ही आप रहेंगे, बट आप गोल्फ कोर्स में जिस तरह एक आप कह लें कि जो फ्लैगशिप villas होंगे वो आप ना परचेज़ करते हुए भी उसी नेबरहुड में रहेंगे जो नेबरहुड में बाकी जिन लोगों ने 25 मिलियन या ढाई करोड़ का 10 मरला का विला लिया है उस जगह पे वो रह रहे हैं, तो आपके पास भी वही ऑप्शन है वहीं पे रहने का। तो ये रीज़न है इस ब्लॉक को बाकी ब्लॉक की निस्बत बहुत जल्दी डेवलप कर दिया जाएगा। एक, ये छोटा ब्लॉक है, दो कि इसकी डायरेक्टली कनेक्टिविटी है गोल्फ कोर्स के साथ। तो गोल्फ कोर्स जो है स्मार्ट सिटी का वो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है जिसके लिए उन्हें एक 90 इयर्स पुरानी कंपनी पीटर पीटर हैराडाइन उसको हायर किया है और जिनके अभी कंट्री हेड पाकिस्तान में दो साल के लिए जस्ट इस प्रोजेक्ट के लिए पाकिस्तान में आ गए हैं। तो डेफिनेटली उन्होंने एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट करना था, साथ एक ऑप्शन प्रोवाइड करना था कि लोगों को एक अच्छा ऑप्शन भी मिले। सेकेंडली ये जो प्रोजेक्ट है, यानी कि ये जो Overseas Prime Block है, इसका जो गेट है वो गेट डायरेक्टली एक्सेस उसकी डेफिनेटली ये ब्लॉक ना भी आता ना भी बनता तो इस गेट ने बनना ही था, क्योंकि इसकी डायरेक्टली एक्सेस जाती है Executive Block वन तक। Executive Block वन जिसका डायरेक्टली पहला ब्लॉक है ब्लॉक बी, और बाकी दूसरे ब्लॉक्स भी हैं। तो इस ब्लॉक के साथ, इस गेट के साथ बनने से ये होगा कि ओवरसीज़ प्राइम को एक सेपरेट गेट मिल जाएगा, यानी एक सेपरेट एक्सेस मिल जाएगी, जिसकी आप इस वक्त फुटेज स्क्रीन पर देख भी सकते हैं।
कि थ्री वीक्स पहले ये एरिया कैसा था, आज आपके सामने कैसा है। मैं इसकी थ्री वीक्स बाद जब वीडियो बनाऊंगा तब आप इसको मज़ीद जज कर लेंगे कि तब क्या हालत होगी। तो हर आने वाले दिन के साथ जब सोसाइटी के general manager sales and marketing उन्होंने एक बात की है कि हम इसका कमिटेड टाइम से टू इयर्स पहले, यानी committed time, let's say the committed time is 3.5 years as I explained in the beginning of the video. If the committed time is 3.5 years and society is about to provide this uh, possession of these plots in 1.5 years, तो आपको दो साल पहले पोजेशन मिल जाएगा। इस वक्त जो मैंने मार्क किया ये गेट नंबर टू की जो मैंने अभी मार्क किया है, ये गेट नंबर टू के साथ जो प्रेमिसेस हैं, जो मैंने इनिशियली वीडियो में अगर आपने दोबारा देखना हो तो टू मिनट ट्वेंटी सेकेंड्स पे जाके आप आप उसकी दोबारा देख सकते हैं ये एरिया पहले कैसा था। इसी वीडियो के शुरू में मैंने ऐड किया है ये एरिया पहले कैसा था और अभी आपके सामने कैसा है। और अभी जब इसकी एक महीना या डेढ़ महीना बाद वीडियो में बनाऊंगा तो आप उस पर तब जज कर लीजिएगा ये एरिया कैसा है। इसका पोजेशन सोसाइटी ने देना मजबूरी है, उसकी वजह जो है वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है कि नंबर वन फ्लैग जो गोल्फ कोर्स के साथ है, नंबर टू कि इसका चक्री रोड के साथ डायरेक्ट एक्सेस है। चक्री रोड से जो रिंग रोड का इंटरचेंज है वो 1.3 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। ऑफिशियल जो इंटरचेंज का प्लान आ गया है रिंग रोड का, तो 1.3 किलोमीटर के डिस्टेंस के साथ जो भी individual till the time capital smart city में मोटरवे की इंटरचेंज नहीं बनती और लोग जिन लोगों ने Capital Smart City में इन्वेस्टमेंट की है या करना चाहते हैं तो वो लोग जब स्मार्ट सिटी विजिट करते हैं तो उनको डायरेक्टली इसी गेट से आना होता है। तो सोसाइटी के लिए एक बहुत बुरा इमेज जाता है। अब जब स्मार्ट सिटी को विजिट करता है, इतने बड़े प्रोजेक्ट, इतने बड़े डेवलपर की सोसाइटी हो, और जब कोई विजिट करे तो वहाँ पे उसे एक पथेटिक सा गेट मिलता है। वैसे बाय the way है वो पथेटिक गेट, उसका कोई कोई बड़ी बात नहीं है। तो ऑटोमेटिकली सोसाइटी का एक बुरा इंप्रेशन जाता है। तो उसको कट डाउन करने के लिए क्या उनका सोसाइटी का डेफिनेटली एक जब मेन गेट होगा तो चक्री रोड पे इस तरह का गेट पहले नहीं बनाया होगा, यानी कि इसका जो गेट मेन गेट बनेगा तो 300 फीट का वाइड मेन ब्रॉडवे किसी सोसाइटी के पास इस वक्त इस्लामाबाद में अवेलेबल नहीं है। इस्लामाबाद में जो सबसे ओपन रोड है वो है 220 फीट, वो है गुलबर्ग ग्रीन्स के पास। इससे बड़ा मेन ब्रॉडवे किसी सोसाइटी के पास नहीं है। So viewers, this was it from today. I tried my level best to explain things thoroughly. तो अगर आपको स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share and channel को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।